हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज हम बात कर रहे हैं वर्कशीट नंबर 25 की, यानी इस, अपने इस वीडियो के अंदर तीन वर्कशीट की बात करेंगे, 25, 26 और 27 की। तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखें, बीच में यानी थोड़ा भी मिस मत करें। अगर आपको कुछ लिखना होता है तो आप अच्छे से वीडियो को रोककर आराम से लिखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुरू कर, करते हैं वर्कशीट नंबर 25 की। Competency identifies homophones appropriately. Homophones क्या होते हैं? होमोफोन्स वो होते हैं यानी जब अपन कोई वर्ड बोलते हैं, यानी जब दो वर्ड दिए होते हैं, दोनों वर्ड का साउंड तो सेम होता है लेकिन उनके जो मीनिंग, जो अर्थ होता है वो क्या होता है, अलग होता है, उनको बोलते हैं homophones. Read the given sentences and write the correct word in the blanks. आपको सबसे पहले सेंटेंसेज को अच्छे से पढ़ना है और उसके बाद में जो करेक्ट वर्ड है उसको लिखना है। जैसे आई वेंट टू द, यानी मैं गया कहाँ पे, द डॉक्टर, डॉक्टर के पास गया तो आई नहीं आएगा, यानी आई कौन सा आएगा, ई वाई ई, यानी आंखों के डॉक्टर के पास फॉर ए चेकअप। क्या करवाने के लिए, आंखों का चेकअप करवाने के लिए। तो देखो यहाँ पे ये भी आई है, ये भी आई है, लेकिन वर्ड सही कौन सा अपना, आई ई वाई ई। फिर है डू यू द आंसर, क्या तुम इसका आंसर जानते हो, do you know, know, know का मतलब के एन ओ डब्ल्यू, नो माने जानना, और इस नो का मतलब होता है नहीं, तो हो जाएगा do you know the answer. अपने को लिखना है यहाँ पे के एन ओ डब्ल्यू, नो। अभी ये क्या होते हैं, होमोफोन्स होते हैं, इनको बोला क्या जाता है, सेम बोला, जैसे एट, एट, मीट, मीट। तो अपने को क्या करना है, जो सही वर्ड है उसको लिखना है, यानी मीनिंग सही देना चाहिए। जैसे my sister will be years old in two days, यानी मेरी बहन है वो आठ साल की हो जाएगी दो दिनों बाद में, तो आठ साल यानी एट ईयर्स। नेक्स्ट है आई विल यू टुडे, मैं आज उससे मिलूंगा, तो मिलना का क्या बोलते हैं, M double E T, meet, meet यानी मिलना। नेक्स्ट है I want to be a teacher, मैं एक टीचर बनना चाहता हूँ, तो बी कौन सा आएगा, ये बी, ये बी, बी ये बी है, लेकिन इसका मतलब होता है मक्खी, मधुमक्खी होता है। Misty on a bike, Misty rode on a bike, तो rode R O A D, यानी सही कौन सा है, R O A D, rode. Next है the sun shines during the day, sun कौन सा, एक एस ओ एन सन यानी बेटा, एस यू एन सन यानी सूर्य, तो सन सूर्य वाला यहाँ पे, the sun shines during the day. Next है I have a new bat, मेरे पास एक नया बैट है, एंड और क्या है साथ में, बॉल, तो यहाँ पे लिखना है ball, B A double L ball. Next है please do not paper waste, क्या W A S T waste, और ये वेस्ट होती है कमर। नेक्स्ट है speak loudly I can not hear you, तो क्या लिखना है अपने को, एस ई ए आर, यानी थोड़ा तेज बोलिए मेरे को सुनाई नहीं दे रहा, तो लिखना है अपने को hear, H E A R hear.
नेक्स्ट है worksheet number 26, competency listens to phrases and response in words और शॉर्ट सेंटेंसेज। अपने को जो फ्रेजेस दी गई उनको अच्छे से सुनना और उनका आंसर्स देना है। जैसे listen to your teacher reading the following sentences and fill in the blanks. जैसे जिगर इज ए लिटल, तो क्या है लिटल, लिटल बॉय, तो अपने लिखा लिटल बॉय। फिर है he lives in a small, small क्या दे रखा है आपको, घर दे रखा है, तो house, small house. There is a green यानी प्लांट्स आउटसाइड हिज हाउस, उसके घर के बाहर क्या है यानी ग्रीन हरे पौधे हैं, तो लिखना है प्लांट्स या ट्रीज। नेक्स्ट है जिगर लाइक टू ईट, यानी उसको क्या पसंद है, देखो क्या दिखा रखी है यहाँ पे टॉफीज, तो यहाँ पे लिखना है टू ईट टॉफीज। नेक्स्ट है ही विद हिज पेरेंट्स, वो अपने माता पिता के साथ रहता है, तो he lives with his parents. Next है ही लव्स टू प्ले, अब यहाँ पे देखो एक बॉल और एक बैट दिखाया गया है, तो he loves to play cricket. Next है he has a dog as a pet, अब देखो यहाँ पे इसके पास जो डॉग दिखाया गया, कुत्ता दिखाया गया, तो आपको लिखना है यहाँ पे he has a dog as a pet. Next है वर्कशीट नंबर 27, competency reads text with comprehension, infers meanings of unfamiliar words by identify context. आपको सबसे पहले इसको अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद में आपको जो अनफेमिलियर जो मीनिंग है उन शब्दों को क्या करना है, पहचानना है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है read the following short story and make sentence using the highlighted words. आपको सबसे पहले इस शॉर्ट स्टोरी को अच्छे से पढ़ना है, फिर उसके बाद में आपको यानी जो हाईलाइटेड वर्ड्स दे रखे हैं उनके, उनका यूज करते हुए अपने को नए सेंटेंस बनाने हैं। जैसे we like to visit grandma's village, यानी वो कहता है मेरे को बहुत पसंद है यानी ग्रैंड माँ के गांव में जाना। Grandma has a big mango tree in her garden, और ग्रैंड माँ के घर पर एक बहुत बड़ा यानी मैंगो का गार्डन के अंदर क्या है, पेड़ है। मेनी बर्ड्स कम देयर, और वहाँ पे बहुत सारे पक्षी आते हैं। I like to hide in the mango tree, और मेरे को उसके अंदर छुपना बहुत अच्छा लगता है। No one can see me there, और मेरे को वहाँ पे कोई भी नहीं देख सकता। Father looks for me near the well, यानी फादर मेरे जो पिताजी हैं looks for me near the well, यानी कुएं के पास देखा। Mother looks for me near the cow shed, और माता ने cow shed. But no one can find me, और किसी ने भी मेरे को ढूंढ नहीं पाए। यानी मेरे पिताजी ने तो कुएं के पास में देखा और मेरी माताजी ने काऊ का जो छपरा होता है यानी गाय का जो छपरा होता है उसमें देखा, लेकिन उनको मैं नहीं दिखा। ओ no, at last grandma's dog find me, और अंत में जो मेरी ग्रैंड माँ का जो डॉग है यानी जो कुत्ता है उसने मुझे ढूंढ लिया। Now I have to climb down, अब मैं उससे नीचे उतर गया। Grandma gives me a big hug, और फिर मेरे जो दादी माँ है उसने मेरे को गले लगा लिया। इस तरीके से इसको पढ़ना था। अब अपने को कुछ आंसर्स देने थे। फर्स्ट है how did you find the story, tick your response. आपको अच्छी इस पे रिस्पॉन्स देना है, इसमें क्या वर्ड यूज हुआ है। It's okay, like it, loved it, तो इसमें हुआ है लाइक इट, यानी मेरे को मैंगो ट्री क्या है पसंद है, वहाँ पे छुपना पसंद है, तो अपने को इस पे टिक करना है।
फिर नेक्स्ट है now make sentence from the highlighted word from the story. अब देखो इसमें हाईलाइटेड वर्ड यानी आपको हाईलाइटेड वर्ड भी देखने हैं कि कौन कौन से हैं। तो देखो इसमें क्या क्या है, जैसे विलेज है, मैंगो ट्री है, गार्डन है, वेल है, डॉग, क्लिम, हग, ये क्या है, यानी इसमें हाईलाइटेड वर्ड थे तो इनसे अपने को कुछ सेंटेंसेस बनाने थे, तो अपन ने कुछ सेंटेंस बनाए हैं। जैसे this is a village scene, यह एक गांव का दृश्य है। आई लाइक मैंगो ट्री, मेरे को आम का पेड़ पसंद है। We planted a small garden in our backyard, और हमारे यानी वहाँ पे गार्डन के अंदर छोटे छोटे क्या हैं, यानी बैकयार्ड में छोटे छोटे प्लांटेड लगे हुए हैं। He likes climb the tree, और मेरे को पेड़ पे चढ़ना पसंद है। Dog is a domestic animal, और डॉग की बात हुई थी तो डॉग क्या है, एक घरेलू या पालतू जानवर है। आई होप कि आपको अच्छे से एक समझ में आया होगा। इसी तरीके से और वीडियो पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.